आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको अपने फ़ोन में लोकेशन इनेबल करने के बाद इस तरीके से लिखाता है, यहाँ पर देखिए यूअर मतलब लोकेशन एक्यूरेसी इज़ लो आता है यूअर लोकेशन करके, और एक्यूरेसी जो है सही नहीं बैठ रही, मतलब हमारा जो एरिया है वो गूगल मैप नहीं पकड़ पा रहा है। तो कैसे ये प्रॉब्लम फिक्स होगी जाने उससे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो सबसे बेटर और सबसे मेन काम आपको यही करना है कि आपको अपना मोबाइल डेटा जो है इनेबल करना है। अगर आपका बंद है या फिर अगर आपका मोबाइल डाटा काम ना करे तो ये इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो सिंपली से काम कीजिए, आप अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए एरोप्लेन मोड या फिर ऑफलाइन मोड पर लगा दीजिए। वापस जब अपने फ़ोन को खोलेंगे या फिर मतलब ऑफलाइन मोड बंद करेंगे तो मोबाइल डेटा ऑन कीजिएगा और यहाँ पर गूगल मैप या फिर आप जो लोकेशन है उसे इनेबल कर रहे थे तो उसमें चले जा सकते हैं। बट प्रॉब्लम वही है कि आपका जो लोकेशन है वो सही से काम ना करे तो ही इस तरह से होता है, मतलब मोबाइल डेटा वगैरह की प्रॉब्लम है। बाकी आप इसके लिए और कुछ सेटिंग करने के लिए आप यहाँ पर आपके फ़ोन में लोकेशन की सेटिंग में आ जाइएगा। ठीक है, लोकेशन में जैसे आप आते हैं यहाँ पर देखिए ऐप एक्सेस टू लोकेशन लिखा है, इसके अंदर आप चले जाइए और यहाँ से आप जो है अपने फ़ोन में जो जो एप्लीकेशन मतलब गूगल मैप का अगर ये अलाउ नहीं है तो इसे अलाउ कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए अलाउ ऑल टाइम, तो गूगल मैप की जो परमिशन है लोकेशन की उसे इनेबल करना है। इसके लिए सेटिंग में भी जाएंगे या फिर आपको डायरेक्ट पता है तो डायरेक्ट ऐप इन्फो ओपन कीजिए। मान लीजिए यहाँ पर हमें गूगल मैप का ऐप इन्फो निकालना है तो यहाँ पर आकर आपको परमिशन में लोकेशन की परमिशन इनेबल कर देनी है। बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अलग-अलग फ़ोन में थोड़ी अलग-अलग डिफरेंट प्रॉब्लम हो सकती है, बट ये प्रॉब्लम ज़्यादातर मोबाइल डेटा या फिर इंटरनेट काम ना करे तो ज़्यादा आती है।